अगर आप मनी व्यू नाम की लोन एप्लीकेशन से पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो आपको लोन अप्लाई करने के बाद पता चलते हैं। और अगर ये चीज़ें आपको बाद में पता चलती है तो आपको बहुत ही शौक लगता है और आप बहुत ही चीटेड फील करते हैं। इसलिए आपको कोई ऐसी शॉकिंग फीलिंग ना आए, आप ये वीडियो अभी देख लीजिए कंप्लीट, ताकि आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाए और जब आप लोन अप्लाई करें उसके बाद आपको कोई शौक ना लगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है विकास मीणा, आप देख रहे हैं MyCompany. दोस्तों वीडियो के अंदर हम मेनली इसके चार्जेस के बारे में जानेंगे, इसके फ़ायदे और इसके नुकसानों के बारे में आपको वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताऊंगा कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है मनी व्यू ऐप से लोन लेने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके फ़ायदों की, इसके प्रोज क्या क्या हैं, इसके क्या मेन फीचर्स हैं जिनके लिए लोग यहाँ पर लोन अप्लाई करने के लिए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो मेन फीचर्स हैं, यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख रुपये तक का लोन मिल जाता है। ये दोस्तों एक प्योर पर्सनल लोन एप्लीकेशन है, ये कोई ईएमआई कार्ड नहीं है कि आप खर्चे करें और उसको स्प्लिट कर सकें। आगे इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बताऊंगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको ये जानना ज़रूरी है कि आप पाँच हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं। ये एक पर्सनल लोन एप्लीकेशन है। यहाँ पर दोस्तों आप अपना जो रिटर्निंग रिपेमेंट का जो टेन्योर है उसे आप पाँच साल तक का रख सकते हैं। यहाँ पर जहाँ पर दूसरे जो कार्ड्स है वो आपको सिर्फ बारह महीने अठारह महीने तक का आपको ईएमआई बनाने का ऑप्शन देते हैं, लेकिन चूंकि ये एक पर्सनल लोन एप्लीकेशन है इसलिए यहाँ पर आपको पाँच साल तक का ड्यूरेशन मिल जाता है। अब दोस्तों इसके बाद बात करें यहाँ पर जो आप लोन लेते हैं, क्यों चूँकि ये ऑब्वियसली एक लोन दे रहा है आपको, तो आप इस लोन को अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब दोस्तों ये तो हमने इसके फ़ायदे, इसके मेन मेन जो मोटे मोटे फीचर्स हैं उसके बारे में बात कर ली। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। उसके बाद हम दोस्तों चार्जेस पर जाएंगे, बट पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशंस हैं यहाँ से लोन लेने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपकी एज जो है वो एक ट्वेंटी वन ईयर्स से लेकर के फिफ्टी सेवन ईयर्स के बीच में होनी चाहिए, इक्कीस से सत्तावन साल के बीच में अगर आपकी एज है। और दोस्तों अगर आप एक सैलरीड पर्सन है, हालांकि दोस्तों सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन्स को भी यहाँ पर लोन मिल जाता है, लेकिन फिलहाल करंटली आज की डेट में यहाँ पर लोन नहीं मिल रहा है सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन्स को, लेकिन हफ्ते दस दिन के अंदर ये सेल्फ एम्प्लॉयड को भी लोन स्टार्ट कर देने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप एक सैलरीड पर्सन है तो दोस्तों तेरह हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा आपकी सैलरी होनी चाहिए। और दोस्तों अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है तो सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ से ज़्यादा आपकी सैलरी या आपका जो भी पे आउट आता है वो पंद्रह हज़ार से ज़्यादा पर मंथ का होना चाहिए। अब दोस्तों साथ साथ यहाँ पर एक क्राइटेरिया ये भी है कि आपका जो सिबिल स्कोर है दोस्तों वो 600 से ज़्यादा यहाँ पर होना चाहिए, तभी आप लोन के लिए क्वालिफाई होते हैं। कुछ डॉक्यूमेंट्स भी दोस्तों आपको चाहिए होते हैं लोन अप्रूवल के लिए। दोस्तों ये ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो होते हैं आपका आधार कार्ड, जिसमें आपका परमानेंट एड्रेस मेंशन होता है, आपका फोटो आइडेंटिटी होता है, तो दोस्तों एक एड्रेस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ के लिए काम करता है। पैन कार्ड दोस्तों आपको चाहिए होता है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट देनी होती है, पिछले तीन महीनों की बैंक स्टेटमेंट आपको देनी होती है।
इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर आईटीआर देनी होती है पिछले दो सालों की। और दोस्तों आपको यहाँ पर एक करंट एड्रेस का प्रूफ भी देना होता है। अगर आपका जो आधार कार्ड में एड्रेस मेंशनड है, यानी कि जो परमानेंट एड्रेस है वो आपका करंट एड्रेस से डिफरेंट है, यानी कि आप अपने परमानेंट एड्रेस की जगह कहीं और रहते हैं, बाहर किसी सिटी वगैरह में रहते हैं, तो दोस्तों आपको करंट एड्रेस का भी एक प्रूफ यहाँ पर लगाना होगा। तो इस तरीके से ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ज़रूरत होती है जब आप money view personal loan application से लोन अप्लाई करते हैं, तो इन क्वालिफिकेशंस के बेसिस पर दोस्तों आपका लोन अप्रूव किया जाता है। तो अब दोस्तों इनके चार्जेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों चार्जेस में मैं आपको मेनली बता देना चाहता हूँ कि जो प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर लगती है वो दोस्तों दो परसेंट लगती है। जो भी आप लोन अप्रूव करवाना चाहते हैं जितना भी अमाउंट, उस अमाउंट का दो परसेंट आपको को प्रोसेसिंग फ़ीस के रूप में देना पड़ता है। और ये जो फीस है ये आपका लोन जब अप्रूवल होता है तो पैसा आपके अकाउंट में आता है, उसमें से दोस्तों डिडक्ट हो जाता है। तो यानी कि लोन अप्रूवल फीस आपको अलग से पे नहीं करनी है, जो आपका लोन अप्रूव होगा उसमें से वो डिडक्ट कर लेते हैं ऑलरेडी उसको। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बाउंस चार्जेस देने होते हैं। अगर आपको ईएमआई मिस कर देते हैं तो दोस्तों पाँच सौ रुपये के आपको बाउंस चार्जेस देने पड़ते हैं। और अगर आप अपनी कोई ईएमआई मिस करते हैं तो दोस्तों उस मिस की हुई ईएमआई के अमाउंट पर और जो भी उस ईएमआई की डेट थी, जो भी शेड्यूल्ड पेमेंट डेट थी, उस डेट से लेकर के आपको दो परसेंट पर मंथ यानी कि चौबीस परसेंट सालाना का इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर अगर आप ईएमआई मिस कर देते हैं तो बाउंस चार्जेस भी लगते हैं और लेट फीस भी एक तरीके से अप्लाई होती है यहाँ पर। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको जब जो जनरल इंटरेस्ट है यहाँ पर, जो रेगुलर अगर आप अपनी ईएमआई पे करते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो दोस्तों जो इंटरेस्ट लगता है वो स्टार्टिंग इंटरेस्ट दोस्तों one point three three percent per month यानी कि सिक्सटीन परसेंट पर ईयर से स्टार्ट होता है। तो दोस्तों सोलह परसेंट के इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर पर्सनल लोन दिया जा रहा है। तो दोस्तों ये तो हो गए चार्जेस। अब दोस्तों हम बात करते हैं कॉन्स की, इसकी कमियां क्या क्या हैं, क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको नहीं मिल रही हैं, जिन फीचर्स की आपको ज़रूरत पड़ती है लेकिन वो फीचर्स आपको यहाँ पर अवेलेबल नहीं किए जा रहे हैं, जिनकी वजह से आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम आ सकती है या शॉक लग सकता है। तो दोस्तों वीडियो को आगे थोड़ा सावधानी से आप देखिए। अब बात करते हैं इसके कॉन्स के बारे में, डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहली कमी मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो दोस्तों यहाँ पर यह है कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं उनको दोस्तों यहाँ पर लोन लेने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयड लोगों के लिए यहाँ पर लोन लेना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। और दोस्तों अगर आपका जो सैलरी है अगर आपकी कैश में आती है तो दोस्तों आपको लोन नहीं मिलेगा यहाँ से। तो ज़रूरी है कि दोस्तों जो सैलरी आपको मिल रही है वो बैंक अकाउंट में आपके सीधे आ रही हो, नेट बैंकिंग के थ्रू आ रही हो, तो उस केस में ही दोस्तों आपको यहाँ पर लोन मिलता है। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक कंडीशन ये भी अप्लाई होती है कि अगर आप एक बार लोन एप्लीकेशन फॉर्म भर देते हैं और उसमें कोई लोन अमाउंट डिसाइड करके डाल देते हैं, जो कि आपको डालना ही पड़ेगा, लोन अमाउंट वहाँ पर पूछा जाता है, तो दोस्तों लोन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देने के बाद आप अपना लोन अमाउंट चेंज नहीं कर सकते। यानी कि जो अमाउंट आपने लोन एप्लीकेशन फॉर्म में भर दिया है वही अमाउंट का लोन आपको लेना पड़ेगा, उसके बाद आप उसमें कोई चेंज नहीं कर पाएंगे। अब इसके अलावा दोस्तों अगर आप अगर लोन एग्रीमेंट साइन कर देते हैं और उसके बाद अगर आप अपना लोन कैंसिल करवाना चाहते हैं, एप्लीकेशन कैंसिल करवाना चाहते हैं, तो वो भी दोस्तों आप नहीं कर सकते। इसलिए आप अपने लोन एग्रीमेंट साइन करने से पहले ही ये डिसाइड कर लीजिएगा कि आपको लोन लेना है या नहीं लेना है, क्योंकि एग्रीमेंट साइन करने के बाद आपका लोन कैंसिल नहीं हो पाएगा, वहाँ पर आपको लोन फिर उस केस में लेना ही पड़ेगा।
अब एक दोस्तों कंडीशन यहाँ पर ये भी अप्लाई होती है कि आप यहाँ पर एक टाइम पे एक ही लोन ले सकते हैं, यानी कि अगर आपने कोई लोन ले रखा है ऑलरेडी तो आप उसके बाद कोई दूसरा अगर लोन लेना चाहते हैं तो दोस्तों पहले आपको उस लोन को, फर्स्ट लोन को दोस्तों कंप्लीट करना होगा, उसके बाद ही आप सेकंड लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों एक कंडीशन ये भी अप्लाई होती है, एक डिसएडवांटेज ये भी है कि दोस्तों आपको यहाँ पर एक कार्ड दिया जाता है, मनी व्यू की तरफ से आपको एक कार्ड प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन आप उस कार्ड का यूज़ करके दोस्तों पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते हैं एटीएम से, यानी कि एटीएम पर जाकर के आप उससे कैश विड्रॉ नहीं कर सकते। हालांकि लोन तो दोस्तों आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है, लेकिन इस कार्ड का यूज़ करके आप एटीएम से कैश नहीं निकाल सकते। अब दोस्तों हम बात करते हैं फोर क्लोजर चार्जेस की, जो इसकी मेन डिसएडवांटेजेस हैं। यहाँ पर दोस्तों फोर क्लोजर में क्या होता है कि अगर आप कोई लोन लेते हैं और अगर आप टेन्योर डिसाइड करते हैं कि मैं छः महीने में इसकी रिपेमेंट करूंगा, छः ई एम आईज में आप मैं इसको रिपे करूंगा, तो उस केस में दोस्तों आप इसको पहले फोर क्लोज नहीं कर सकते, यानी कि छः महीने से पहले आप इसे बंद नहीं कर सकते, छः ई एम आईज आपको देनी पड़ेंगी। और अगर दोस्तों आप रीपेमेंट का शेड्यूल डिसाइड करते हैं सात महीने से लेकर के अठारह महीने तक, तो उस केस में दोस्तों आपको छः ई एम आईज वहाँ पर भी देनी है कंप्लीट, यानी कि छः ई एम आईज देने के बाद सातवीं या आठवें महीने में आप उसको फोर क्लोज कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आप अठारह महीने से ज़्यादा का टेन्योर डिसाइड करते हैं, यानी कि रीपेमेंट शेड्यूल आपका अठारह महीने से ज़्यादा का है, तो उस केस में दोस्तों आपको बारह ई एम आईज का एटलीस्ट पे करनी है, उसके बाद आप उस लोन अमाउंट को, लोन को फोर क्लोज कर पाएंगे, क्लोज कर पाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों ये इनकी डिसएडवांटेजेस हो गई। इससे पहले हमने इसके चार्जेस के बारे में जान लिया, इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और उसके प्रोज के बारे में जान लिया। दोस्तों मैंने अपनी फेवरेट लोन एप्लीकेशंस के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, जहां से मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप जाकर के लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में उन सारी एप्लीकेशंस के लिंक हैं, आप जाकर के वहां से लोन अप्लाई कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा पड़ा हुआ है अपने सेविंग्स अकाउंट में, तो दोस्तों आप अपने उस पैसे को इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों छोटा मोटा अमाउंट अगर आप इन्वेस्ट करना स्टार्ट करते हैं, ट्रेडिंग करना स्टार्ट करते हैं, तो दोस्तों आपकी एक एक्स्ट्रा इनकम वहां से जनरेट हो जाती है। तो दोस्तों मैंने नीचे Upstox का और एंजल ब्रोकिंग का लिंक भी दे रखा है, आप जाकर के वहां से अपनी इन्वेस्टमेंट की जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। और दोस्तों I N D money का नीचे लिंक मिल जाएगा, जहां से आप ट्रैक कर सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स को। दोस्तों आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूजर नेम है MyCompany zero five seven. और दोस्तों मेरे दूसरे चैनल रायना फैमिली ब्लॉग्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी तरीके के वीडियो दोस्तों हर संडे दोपहर बारह बजे और वेडनेसडे दोपहर बारह बजे मैं लेकर के आते रहता हूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।